हलो स्टुडेंट्स बिलेंट स्टेडी पॉइंट्स में आपका स्वागत है आज इस वीडियो के माध्य हम सम्मलों क्लास 11 कैसी से न मैध से या मैध कोई भी होगा पॉइंट्स ममलों का होगा एंगिल बिट्वीन दा लाइन्स स्टेट लाइन्स एक्वेशन ऑफ स्टेट लाइन्स समलों पढ़ रहे है तो उसमें आज का यह पॉइंट्स है एंगिल बिट्वीन दा लाइन्स चलिए स्टाट करते हैं और पहला है कि वो एंगिल बिट्विन दे लाइन्स क्या होगा अगर ये दो एक्वेशन माले एक पहला एक्वेशन से है और ये दूसरा एक्वेशन है मतलब यह पहली Lines है और दूसरी Lines है और इस Lines पे हमको निकालना है कि एंगिल बिट्विन Lines क्या होगा सपोज करो कि कोई एक Lines यह है पहला वाली हो गई है Lines और दूसरी Lines यह है यह दूसरा वाला Lines हो गया तो इसके अंदर इन दोनों के बीच अलफा अगर हम एंगिल ले लते हैं या मानलों की ठीटा एंगिल ले लते हैं ठीक है तो एक तो यह हो जाएगा तो दूसरा एक यह भी हो जाएगा पाई माइनस ठीटा और इधर भी मतलब दो एंगिल्स बनेंगे पाई माइनस ठीटा औ तो दो एंगिल्स होगा, एक एक्यूट एंगिल्स होगा, और एक अप्ट्यूज होगा, ठीक है, अप्ट्यूज होगा, तो वो दोनों एंगिल्स कैसे निकालेंगे, तो अब यह देखिए, कि हम अगर मान लेते हैं, कि यह फर्स्ट लाइन्स की एक्वेशन से है, और यह सेक M1, M1 and M2 are the slope of lines 1 and 2 respectively हमने माल लिया कि इसका M1 slope है और इसका M2 slope है ठीक है तो पहले slope निकालते है तो M1 निकालना है तो यह given है given line first A1X plus B1Y plus C1 is equal to 0 इसको हम ऐसा लिख सकते है that gives B1Y is equal to minus A1X minus C1 और यह लिख सकते हैं कि Y is equal to minus A1 by B1X minus C1 by B1 और compare कर सकते हैं compare with Y is equal to MX plus C तो इसमें M क्या होता है slope होता है तो यहां M की जगा क्या है minus A1 by 2 तो यह हो जाएगा that gives M1 is equal to minus A1 by B1 again again दूसरा equation से यह पहला था और दूसरा है A2X plus B2Y plus C2 is equal to 0 यह दूसरा है तो इसको भी हम लिख सकते हैं Y is equal to minus A2 minus A2 by B2 X plus प्लस नहीं minus हो जाएगा minus C2 by B2 और इसको भी compare कर देंगे compare with Y is equal to MX plus C तो यहां हो जाएगा M2 is equal to minus A2 by B2 इसको equation third और इसको equation fourth लेते हैं अब क्या करते हैं चलिए यह एक्वेशन third or fourth है M1 और M2 निकल गया अब अम माल लेते हैं कि लेट अब अब बते हैं अब बते हैं then theta is equal to M1 plus M2 और ऐसी conditions में दोनों तोरफ अगर tan theta ले लेते हैं तो यह हो जाएगा tan theta is equal to plus minus ले लेंगे क्यों? क्योंकि यह tan theta एक plus आएगा तो यह minus एक आएगा क्योंकि tan pi minus theta is equal to minus tan theta ठीक है? यह मिलता है तो अगर एक ले लिया दोनों एक साथ calculate कर रहे हैं कि अगर यह tan theta है तो यह minus tan theta हो जाएगा ठीक है? अब minus tan theta हो जाएगा तो दोनों को एक साथ ले लेते हैं क्योंकि यहाँ plus m1 plus m2 माइनस m1 plus m2 होगा तो यह हो जाएगे tan m1 plus m2 तो यह हो जाएगा लिखी देते हैं tan m1 plus m2 और इसको open करेंगे अगर तो यह क्या मिलेगा? tan theta is equal to tan a plus b होता है a यानिकी m1 plus plus मैनस लगा देता है पहले ही तो m1 plus m2 by 1 माइनस m1 m2 तो एक plus में हो जाएगा या फिर दूसरा लेंगे तो यह कंडिशन्स हो जाएगा यहाँ पर plus नहीं माइनस होगा m2 माइनस m1 तो यहाँ पर भी माइनस होगा और यह हो जाएगा तो mod ही direct लगा देते हैं और यह हो जाएगा माइनस माइनस a1 by b1 और माइनस माइनस a plus हो जाएगा यह हो जाएगा a2 by b2 divided 1 अब माइनस अब माइनस प्लस हो जाएगा और यह हो जाएगा a1 और दोनों यह उपर माइनस रहता है तो यह नीचे प्लस रहता है तो A1 by B1 into A2 by B2 और इसको जब solve करतेंगे तो यह नीचे A1 और B1 आ जाएगा तो यह हो जाएगा that is equal to mode A2 B1 और यह माइनस हो जाएगा A1 B2 minus A1 B2 divided by यह B1 A1 A2 plus B1 B2 तो यह mode ले लेंगे तो plus minus automatically हट जाएगा यह जब solve करेंगे तो A1 B2 minus में रहेगा और B1 A2 plus में रहेगा तो इसको यह लिख दिया है और यह B1 B2 यहाँ पे 1 के साथ multiply होगा A1 A2 plus में रहेगा और नीचे दोनों के B1 B2 B1 B2 आगया cancel हो गया तो यह terms मिला यानि कि हमें क्या मिला कि अगर कोई दो लाइन से उनके बीच में एंगेल ठीटा है तो 10 ठीटा is equal to यह हो गया तो एंगेल जब निकालना होगा तो हम लिख देंगे कि हैंस यहाँ पर लिख देते हैं हैंस एंगेल इसको अठा जिते हैं हैंस ठीटा is equal to क्या हो जाएगा तो हम देखते हैं कि अगर 10 ठीटा is equal to x तो यहां से हो जाता है थीटा is equal to 10 inverse x तो इसको हम लिख सकते हैं थीटा is equal to 10 inverse और यह हो जाएगा मौड में ले लेते हैं ज्यादा बेटर रहेगा तो यह हो जाएगा a2 b1 minus a1 b2 divided by a1 a2 plus b1 b2 तो यह तो हो जाएगा acute वला आप tuse वला क्या हो जाएगा और और थीटा is equal to pi minus जो acute आएगा उसको pi में से minus कर देंगे निकल जाएगा मौड अफ a2 b1 minus a1 b2 divided by a1 a2 plus b1 b2 तो यह angle between the two lines होंगे angle between the two lines तो acute वला जो tan inverse के साथ निकलेगा और obtuse वला उसको pi में से minus कर देंगे यानि 180 में से minus कर देंगे जैसे अगर यह निकल गया मनलो 30 degree तो यह वला हो जाएगा 150 degree तो इस तरह से हम लोग निकालते हैं दो lines के बीच में angles यह formula आमको याद रखना पड़ेगा इसमें a1 b1 क्या है तो b1 b2 दोनों lines के y coefficient है और a1 a2 दोनों lines के x coefficients है तो c1 के इसमें जोरत है ही नहीं तो चलिए एक questions के द्वारा इसको देखते हैं find the angle between lines root 3 x plus y is equal to 1 और x plus root 3 y is equal to 1 तो सबसे पहले तो ले जता है कि let root 3 x plus y is equal to 1 equation first with slope m1 that is equal to इसको find कर लेंगे यह हो जाएगा यहां से y is equal to minus root 3 x plus 1 तो इसमें m क्या हो जाएगा minus root 3 and x plus root 3 y is equal to 1 that is equal to y is equal to minus 1 by root 3 x plus 1 by root 3 with slope is equal to y is equal to y is equal to y ye क्या हो जाएगा 패क से वन गइनस 1 by root 3 x तो यहां पे दोनों स्लोप हमेरे पास है और दोनों का मतलब हुआ कि यह 10 का वेलुज है तो हमें निकालना है थीटा तो थीटा is equal to क्या हो जाएगा अलाकि यह सलोप हमने निकाल दिया है इसकी ज़रृत नहीं है इसमें शलोप निकालकर हम लोग कल्कुलेट कर चुके हैं तो ठीटा इस इकल टू क्या हो जाएगा यहां से लिए लेते हैं कि यह इसको फॉर्म करेंगे तो यह इधर यह दोनों इसको रिफॉर्म करने के ज़र दूरत नहीं थी तो ठीटा एज उकल टू टान इन वार्स यह दो को एम इसमें दूरत नहीं पड़ेगी उतना प्रालोटीज में देखेंगे में लोग तो यह हो जाएगा मॉड आफ कितना A1 यह जो ले लेंगे थीटा A2 B1 minus A1 B2 divided by A1 A2 plus B1 B2 or पाई माइनस टैन इन वार्स यह कल्कुलेट करने के जोरत नहीं है अब लोग डायरेक्ट इसको लिख सकते हैं दोबारा मेनद करने के जोरत क्या है पाई माइनस टीटा जो भी आएगा यह अलफा मन लेते हैं इसको अलफा पाई माइनस अचाए ठीटा ही रहने देते हैं कोई दिक्कत नहीं है ठीटा तो यह निकाल लेंगे आज जो आएगा उसको मैनस कर देंगे तो चलिए इसको निकालते हैं और यह हो जाएगा that is equal to 10 inverse a2 क्या है? 1 है तो 1 into b2 क्या है? 1 है माइनस a1 क्या है? root 3 है a1 root 3 और b2 भी root 3 है और यह a1 a2 मतलब की root 3 plus root 3 यह क्या हो जाएगा? 10 inverse 1 minus 1 minus 3 by 2 root 3 और that is equal to हो जाएगा 10 inverse minus 2 by 2 root 3 that is equal to यह 2 से 2 कर जाएगा minus का कोई value नहीं रहेगा तो यह हो जाएगा 10 inverse 1 by root 3 और इसको लिख सकते हैं हम theta is equal to 10 inverse 1 by 3 के value होता है 10 30 degree ठीक है? तो यह 10 inverse में होगा और एक 10 सिंपल्स में होगा शमन्य में तो यह दोनों कैंसिल आउट हो जाएगा खुद से और यह बच जाएगा theta is equal to 30 degree तो यह हो गया acute और पाई मतलब 1 minus 180 minus 30 that is equal to theta is equal to 30 degree और 150 degree यह अंसर सो जाएगा ठीक है? तो इस तरह से निकाल सकते हैं हलाकि हमने इसमें slopes से निकालने वाले थे theta से तो वो अलग जब आगे बढ़ेंगे तो चलेंगे मतलब कि इस कि जरूरत हमें नहीं थी आपने निकाल लिया तो भी कोई बात नहीं नितने से यह बन जाता ठीक है? चलिए next देखते हैं कि यह condition of parallelism कोई दो lines है तो उसके साथ क्या conditions होगा कि वो parallel हो जाएंगे चलो तो उसके लिए देखते हैं कि क्या conditions होगा कि वो parallel हो जाएंगे हम निकालते क्या है? tan theta ठीक है? तो सबसे पहले हम लेते हैं कि अगर theta is equal to zero तो tan theta is equal to क्या हो जाएगा? zero हो जाएगा ठीक है? अगर यह zero हो गया तो इसका मतलब क्या हुआ? कि theta is equal to tan theta क्या मिलता है? sorry that is equal to tan theta दिया हुआ है plus minus यह आता है mods में नहीं है तो ज्यादा बेटर रहेगा plus minus a2b1 minus a1b2 divided by a1b1 a2 plus a1a2 plus b1b2 यह क्या हो जाएंगे? 0 हो जाएंगे तो अब plus minus की कोई value नहीं होगी और यह 0 कब होंगे? अगर यह मानलो की 0 कब होंगे? इसमें तो ऐसा हो नहीं सकता है कि दोनो 0 हो जाएगा तब यह 0 होगा क्योंकि अगर आजाता है 0 0 by 0 तो यह undefined होता है ठीक है? यह undefined होता है यह कोई numbers by 0 वो undefined होता है ठीक है? लेकिन अगर कोई भी 0 में number defined होगा तो यह 0 ही होगा तो लिख देंगे कि 8 is possible if and only if a2 b1 minus a1 b2 is equal to 0 that gives a1 b2 is equal to a2 b1 यह देखिए negative है उदर जाकर positive हो जाएगा that gives a को इधर लादे तो यह हो जाएगा a1 by a2 equal to b1 by b2 ठीक है? तो यह conditions अगर मिल जाता है तो यह equal हो जाएगा लेकिन अब पीछे चलिया और याद किजिए 10th 10th में जब हमलोने equations को parallelism प्रूब किया था तो यह कहा था कि कब होगा यह a1 by a2 equal to b1 by b2 से दोनो conditions प्रूब होता है वो कौन सी conditions प्रूब होता है तो या तो वो overlap कर जाएगा many solutions हो जाएगा और नहीं तो वो no solutions भी हो सकता है तो उसका defines differ कैसे होता था तो c1 by c2 equal हो जाता था इनके तो वो parallel हो जाता था यानि many solutions उसके हो जाते थे आगर not equal to आता था तो no solutions हो जाता था दोनों लाइन parallel हो जाते थे तो not equal to यहां लेना हमें प्रोब करना है parallelism तो c की value का हमें यहां कोई मतलब नहीं है हम यहां पर दो lines कर रहे हैं कि intersect करेगा तो angle बनेगा नहीं intersect करेगा तब ही angle नहीं overlap हो जाएगा तो बहुत सारे उसको हो गए हम intersection पर पढ़ रहा है एंगिल बनेने पर तो यह a1 by a2 equal to b1 by b2 यहीं conditions होगा कि हम कह सकते हैं कि कोई lines parallel है अब इसको देखने के लिए हम एक example ले लेते हैं और example है कि for what value of k line x minus y plus 2 k 2 x equal to 0 parallel to 3 x plus y is equal to 0 तो चलिए पहले तो इसको lines को solve कर लेते हैं let x minus y plus 2 और इसको निकाल देते हैं 2 k x plus 3 k y is equal to 0 और इसको लेक चकते हैं यहां से 2 k plus 1 यह x हो गया और यहां पर plus 3 k minus 1 y हो गया और plus 2 is equal to 0 यह दो को y को इसके साथ ला दिया के x को इसके साथ ला दिया अब यहां से हमें मिल गया इसको equation first ले लते हैं और यह गिवन ही है 3 x plus y is equal to 0 equation seconds तो अगर हम लिखेंगे हैं कि if lines 1 and 2 are parallel then क्या होगा a1 by a2 equal to b1 by b2 और यहां ले लेंगे हम उसके value को तो a1 क्या है a1 का मतलब हुआ 2 x plus 2 k plus 1 और a2 कितना है 3 है that is equal to b1 3 k minus 1 3 k minus 1 divided by यहां पर कितना है 1 तो यह जब solve करेंगे तो यह हो जाएगा 2 k plus 1 is equal to 9 k minus 3 3 तो यह हो जाएगा 2 k minus 9 k is equal to minus 3 minus 1 तो यह हो जाएगा minus 7 k is equal to minus 4 ठीक है तो दोनों तरप्षा minus minus कट जाएगा तो k is equal to 4 by 7 और यह answer सो जाएगा condition for perpendicular rating दो लाइन्स परपेंडिकुलर कब हो गए similarly उसी तरह कि we have tan theta is equal to plus minus क्या है a2 b1 minus a1 b2 divided by a1 a2 plus b1 b2 तो अब यहाँ दोनों लाइन्स पैर्लल होंगे है तो theta के बहलू क्या होगा यह मनलो की लाइन 1 है और यह लाइन 2 है तो इसमें दूसरी लाइन जो होगी sorry theta जो होगा इसमें if लिखेंगे कि if line 1 and 2 are perpendicular to each other if and only if theta is equal to 90 that gives 1090 is equal to undefined और 1090 क्या होता है undefined तो यहाँ पर होज़ाएगा that gives a2 b1 minus a1 b2 divided by a1 a2 plus b1 b2 is not defined और यह कब होगा then क्योंकि a0 तो होई नहीं सकता ठीक है यह अगर 0 होगा तो lines क्या हो जाएगी parallel हो जाएगी यह पहले ही हम लोगो probe कर चुके हैं तो then a1 a2 plus b1 b2 is equal to 0 तो एक ही possibilities है कि a0 हो जाएगे ठीक है क्योंकि यह हम लोगो probe कर चुके हैं कि अगर b1 a2 या minus a1 b2 अगर 0 हो गया तो lines क्या हो जाएगी parallel हो जाएगी आगर वो 0 नहीं है तब यह perpendicular है तो यह necessary है कि यह वाला terms 0 हो यानि कि perpendicular होने के लिए हमारे पास यह conditions होना चाहिए तो किसी भी lines में अगर यह 0 हो गया तो मत्तब वो दोनों lines एक दूसरे के साथ क्या होगी perpendicular होगी ठीक है तो चलिए एक example से देखते है इसको examples है कि a line passing through the points A 2 and minus 2 3 is perpendicular to the line 4X और 3Y plus 5 is equal to 0 then find the value of A तो सबसे पहले किलेट equation of line passing through A 2A and minus 2 3 is और हम लोब पीछे बना चुके हैं दो points given हो तो उसे equations ठीक है तो चुकि अभी लगबग हम लोग वो सारे equations formations की terms को देख चुके हैं तो इसलिए हमें ये problems नहीं होगी देखने को तो फिर एक जब पहली बार class चला था तब देखे थे हम लोग और आप तो revision चल रहा है तो चलिए वो क्या होगा ये बना लेते हैं तो वो होता है y- y1 यानि कि y- a sorry y1 करना है तो y- 2a 2a ये हो जाएगा y1 x1 x2 y2 is equal to y2 यानि कि 3-2a divided x2- x1 minus 2-a और x-a ठीक है और इसको solve कर देंगे तो क्या मिलेगा कि ये हो जाएगे multiplied कर देंगे इसको तो minus 2y plus 4a plus 4a और साथ में minus a y plus 2a square और इधर जब multiplied होगा तो ये हो जाएगा equal to 3x minus 3a और 2 से करेंगे तो minus 2a x minus 2a x और plus 3a ठीक है अब इसको जब एक तरफ लाएंगे तो ये क्या होगा तो ये हो जाएगा minus 2y और minus ay तो इसको हम कर लेंगे minus 2 plus ay और उधर चले जाएगा तो उधर ही ले लेते हैं सबको चलो पहले solve कर लेते हैं तो ये हो गया और इधर मिल जाएगा plus 4 a plus 2a square और उधर हो जाएगा यहाँ पह थ्री और ये 2a square 2a square तो इधर मिल जाएगा 3x minus 2a 3x minus 3 minus 1 करना पड़ेगा x को बाहर लेना है 3 minus 2a x ये दोनों हो गया और बच गया कितना minus 3a plus 2a square तो ये दोनों तरप से cancel हो गया और तब हमें मिल जाएगा cases तो उधर ले जाएगे तो 3 minus 2a x plus 2 plus ay और इधर से ये 4a minus जाएगा तो minus 3a था तो minus 7a हो जाएगा is equal to 0 ये पहला इसमें a ये हो गया b1 ये हो गया अब दूसरा given है and 4x plus 3y plus 5 is equal to 0 ये दूसरा given है और कहता है कि ये perpendicular है इस लाइन पह तो condition फर पर्पेंदिकुलर लाइन फोन and 2 are perpendicular to each other each other is a1 a2 plus b1 b2 is equal to 0 आल लेका अप्सल्व कर देते हैं यह हो गया a1 क्या है? 3-a और a2 क्या है? 4 4 3-2a plus b1 2 plus a और b2 3 3 2 plus a is equal to 0 यह हो गया 12-8a plus 6 plus 3a is equal to 0 तो यह हो जाएगा 18 और minus 5a is equal to 0 तो 5a is equal to 18 तो a is equal to 18 by 5 यह answer हो जाएगा ठीक है? तो यह हो जाएगा 18 by 5 तो इस तरह से हम इनको substitute करके निकाल सकते हैं यह दो lines दिया गया है और पूछेगा कि क्या यह perpendicular है की नहीं है तो इस formula का इस्तमाल करेंगे अगर 0 आ गया तो वह perpendicular है ठीक है? तो इस तरह से हम लोग क्या-क्या निकाल सकते हैं अब angle between two lines और दूसरा कि वो line दोनो अगर parallel है तो conditions क्या होगी? और perpendicular है तो condition क्या होगी? ठीक है? अब हम चलते हैं एक और topics है इस chapters में फिर उसके बाद कुछ questions को करेंगे वो है कि slope of line making a given angle with a given line कोई एक line given है और उस पर वो किसी point से pass कर रहा है उस पर जो angle बना रहा है lines वो उसकी conditions को हमें follow करना है कि वो कैसे equations बनाएंगे तो चलिए देख लेते हैं जैसे कि हमने ले लिया axis यह 0 हो गया यह xxx और यह y axis ठीक है? और इस पर हमने एक line ले ली एक line ले लिया मनलों कि यह a b line ले लिया जो इसके साथ theta angles बना रहा है किसके साथ x axis के साथ ठीक है? और एक दूसरी line ले लिए जो कि given है ठीक है? given है तो उसके साथ मनलों लेते हैं कि alpha angle वो बना रहा है जो कि given angles है यह alpha जो है given रहेगा और यह slope निकालना है यानि कि tan theta हमें निकालना है तो देखिए एक condition दो होगा अगर यह theta है और यह alpha है तो यह हो जाएगा theta minus alpha क्योंकि यह exterior angles है और यह interior दो opposite angle के sum के बराबर होगा तो एक तो condition ही होगा suppose करो कि यह angles के alpha यहाँ दिया होगा है और यहाँ पर theta है तो दूसरी वाली angles हमें मिलेगी alpha minus theta तो इससे दोनों वही conditions है जैसे कि एक acute हो जाएगा तो एक और tuse हो जाएगा conditions यहीं रहेगा ठीक है तो ऐसी conditions में आम मल लेते हैं कि AB is line है ठीक है जो theta angles बनाती है जिसका slope हमें find करना है we have to find slope of AB line which माल लेते हैं कि इसको CD नाम देते हैं लिखने में में सान रहेगा विच मेक्स ठीटा न अंगेल अलफा विथ अन अधर लाइं cd which is passes through x1 y1 यह points given होगा या वो line ही given होगी इस तरह से कोशन लेते हैं कि वो x1 और y1 से pass भी करता है तो वो ठीटा क्या हो सकता है तो अफ ए बी विल बी टैन ठीटा माइनस अलफा और टैन ठीटा प्लस अलफा यह दोनों हो सकता है ठीक है इन दोनों को ही अपको क्या करना पड़ेगा लेना पड़ेगा तो उसमें से कौन क्या होगा इससे फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि एक अगर ठीटा आता है तो दूसरा पाइब मैनस ठीटा इस कंडिशन को यूज करेंगे तो भी आ जाएगा और इस कंडिशन को नहीं यूज करेंगे किसी एक को निकाल कर दूसरा हम फैंड कर सकते हैं तो हम जानते हैं कि कोई लाइन जो है एक लाइन से यहसिल फैंड होता है तो इसका तैसे सलाः ओग्या तो यूज लाइन अको हो जाएगी उस लइन के भी स्लोप हो जाएगा थिक है तो वह अगर पास करता है तो उसके लिए हमको क्या यह कर लेते हैं तो इसका स्लोप मालने चार्प हो उस्लोप हो जाता है स्लोप इसका म ले लेते हैं ठीक है candid Е만 हो जाएगा इस से यह sloping हो जाएगे उसकी और यह अगर हम निकालते हैं तो यह क्या होगा y वो equations क्या हो जाएगे तो वो equations होगा y minus y1 ठीक है is equal to tan theta plus alpha x minus x1 और y minus y1 is equal to tan theta minus alpha x minus x1 इस तरह से यह बन सकता है तो अगर इसको हम ले सकते हैं तो tan theta is equal to क्या है यह इसका ले लेंगे तो tan theta is equal to m तो यह होजाएगा that gives y minus y1 is equal to m plus tan alpha divided by 1 minus m tan alpha x minus x1 or y minus y1 is equal to m minus tan alpha 1 plus m tan alpha x minus x1 यह दो conditions मिलेगा जिसको लेकर हम निकाल सकते हैं ठीक है और कौन से रहेगी एक line given रहेगा जो दूसरे lines पर angles से form किया रहेगा और उस line की जो equations है उससे related हम m निकाल लेंगे तो यह इस conditions को follow करेगा इसमें m जो find out आएगा वो क्या होगा जो lines की slope निकालनी है वो slope होगा ठीक है तो चलिए यह questions बना लेते हैं इससे यह है कि example find the slope of a line which makes angle theta with line x minus 2y is equal to 3 अब इस line के साथ वो बना रहा है है क्या 10 alpha तो given है क्या given है 10 alpha is equal to 45 degree that means 10 alpha is equal to 1 यानि alpha sorry 1045 क्योंकि alpha is equal to 1045 है अब हम इसको रख सकते हैं कि यहां पे जो है एम एम निकालना है इस line के साथ और यह कहां से pass कर रहा है तो यह line तो आल्रेडी बनी हुई है ठीक है इसमें इसको पूट कर देते हैं यह होगा वाई माइनस वाइवान डाट इस एक्वल टू टैन एम लेलेंगे एम माइनस क्यों जाएगा यह टैन अल्फा टैन अल्फा मतलब वन और वन माइनस प्लास यह एम एक्स माइनस एक्स वन और इसको जब हम फॉर्म करेंगे तो यह line क्या फॉर्म होगा तो यह हो जाएगा चलो इसको फॉर्म नहीं करते हैं इसको एक्वेशन नंबर वन ले लेते हैं जिसमें यह इसका स्लूप हो जाएगा और यह lines meet कहां करता है इस lines पर तो वो दूसरी वाली lines जो हो जाएगी तो वो हो जाएगा इसको फॉर्म करो कि y is equal to x minus 3 by 2 that is equal to y is equal to 1 by 2 x minus 3 by 2 और यह दोनों lines एक दूसरे का साथ angles बना रही है तो उन दोनों का स्लूप इस फॉर्म में सेम होना चाहिए तो यह हो जाएगा that gives from 1 and 2 यह हो जाएगा m1 minus 1 और यह हो जाएगा m plus 1 is equal to 1 by 2 that gives 2m minus 2 is equal to m plus 1 that gives 2m minus m is equal to 1 plus 2 that is equal to 3 तो m is equal to 3 यह given line का स्लूप हो जाएगा तो guys आपको यह तीन पॉइंट्स हम लो लिए एंगिल बिट्विन दो lines parallelities perpendicularity और वुस लाइन का स्लूप जो दूसरे लाइन के साथ है एंगेल करता है तो इस conditions को लेकर हम लोगे जामपल्स में भी समझा तो हम लोग समझ गया होंगे तो यह जो exercise कैसे सिन्ह या अदर्स में है इस points से related कैसे सिन्ह में यह मैं बता दूँ कि 21.7 है तो उसमें आप इसी तीन चार formula का इस्तिमाल करके सारा questions बना सकते हैं तो आप practice किजिए जो problem सारा हम को भेजिए बस इतना हमारे लिए किजिए कि वीडियो को पूरा देखिए like किजिए subscribe कि दिए और दोस्तों में share करके उनसे भी like और subscribe करवाईए तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही हम आस आप लोगों सरकते हैं कि आप लाइब subscribe करेंगे लाइब subscribe करवाकर भी चैनल के growth करेंगे चलिए आप सबका धन्यबाद जैहिंद ओके बाई